हमारे इस खास सेग्मेंट एक्स्प्रीनर में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुवानी पांडे एक्स्प्रीनर में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की क्योंकि पाकिस्तान में 45 साल पुराना एक ऐसा मामला है जिसको लेकर इस वक्त वहाँ पर हंगामा हो रहा है और पाकिस्तान का जो उच्चितम नियाला है वहाँ की जो सुप्रीम कोर्ट है उसने इस मामले को लेकर जो स धानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो जिनको फासी के सजा सुनाई गई थी 4 अप्रेल 1979 को यानि 1989 को सजा इनको सुनाई तो गई लेकिन इनको मौका नहीं दिया गया अपनी बात रखने का कोट में और इसी पर वहां की जो सुप्रीम कोट है अब उसने एक तरीके से नर अधिकारी जाते हैं और उन में से जो एक अधिकारी है वो सजा पढ़ना वहीं पर शुरू करता है यानि की कोट जो जिस कैद खाने में उनको बन्द किया गया था वहीं पर ही उनको सजा सुना दी गई थी और बहुत ही आम तरीके से जैसे किसी आम नागरिक के साथ कोई ट तक जो पुस्तक उन्होंने भुट्टो पर लिखी थी भुट्टो के आखरी 330 दिन उसमें ये बताया भी है उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र भी किया है कि जो जेल अधीक्षक थे वो अंदर जाते हैं उनके उस कैद खाने में और वहां पर उस वक्त उनको बुट्टो ल दाहौर उच नियाले के 18 मार्च 1978 के आदेश के अनुसार आपको यानि मिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो को नवाब मुहमद एहमद खान कसूरी की हत्या के लिए फासी दी जानी है सुप्रीम कोर्ट में आपकी अपील 6 फरवरी 1979 को खारिच कर दी गई और समीक्षा याचिका 24 मार्च 1979 को खारिच कर दी गई है पाकिस्तान की राष्ट्रपती ने इस मामले में हस्तक्षेप नहीं करने का फैसला किया है इसलिए तुम्हें फासी देने का निश्चे कर लिया गया है यानि जो वहां की राष्ट्रपती उस वक्त थे उन्होंने साफ कहा था कि इस मसले पर कोई हस्तक्षेप उनकी और से नहीं किया जाएगा यह साफ इसमें जलक रहा है सादेश में कि उनको अपना पक्ष रखने के लिए उनकी जो याचिका उनने डाली थे बकायदा वो भी खारिच कर दी गई थी वहां की कोट के हिसाब से और याचिका खारिज होन प्षेप कहा है कि ट्राएल का मौका निश्पक्स ट्राइल का मौका तक जुल्फिकार अली बुट्वो को नहीं मिला था एहमद रजा कसूरी नाम ले लेते हैं जुल्फिकार अली भुट्टो का इसके बाद उन पर F.I.R. होती है F.I.R. के बाद पूरा मामला कोट में चलता है लेकिन कोट में उनको निश्पक्स ट्रायल का कोई मौका नहीं मिलता तो इस पूरी कहानी से इतना ही निश्कर्श यह ही है कि पाकिस्तान का जो निया प्रणाली है वो किस तरीके का है समझा जा सकता है और 2011 में जुल्फिकार अली भुट्टो के जो दामाद थे बेंजीर भुट्टो के जो हस्बेंट थे आसिफ अली जर्दारी उन्होंने 2011 में सुप्रीम कोट में यह पूरा मामला रियोपन क अच्छा यही होता इसके लिए कि अगर वो अपनी नियाय प्रणाली में और ज्यादा सुधार कर सकता इससे साफ जाहिर है कि वहां की जो न्याय प्रणाली है उसमें कितनी जादा सुस्ती है इस पर आपका क्या कहना है आप कमेंट सेक्शन के जरीए हमें जरूर कताईए